तो अब सवाल यह है किया नया शो हिल हाउस के बनाए हाई स्टेंडर्स पर खरा उतरता है? इसका सिंपल और स्ट्रेट फॉरोड जवाब होगा नहीं. मुझे नहीं लगता कि आगे भी जल्दी कोई ऐसा हॉरर शो आएगा जो हिल हाउस के स्टेंडर्स को बीट कर सके. मैं हिल हाउस के बारे में इतना बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप लोग भी मेरी तरह इस शो को देखने से पहले हाई एकस्पेक्टेशन्स लेकर जाएं. चांस यसा है कि आपको डिसपॉइन्मेंट होगा. बट मुझे गलत मत समझिए. मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि बलाए मैंनर एक बुरा शो है. मैं बस इतना कह रहा हूँ कि यह सोचकर मत जाना कि यह हिल हाउस से बैटर होगा. मैं अक्से मेरे review वीडियो में कहता हूँ कि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोग अपने expectations को gauge कर सको इसमें आप ही का बला है In short, नए show को Hunting of Hill House से compare मत करना But ironically हम इस review में वही करने वाले हैं आगे बढ़ने से पहले full disclaimer ये वाला review The Hunting Series के fresh viewers के लिए नहीं बलके उनके लिए है जो already The Hunting of Hill House को देख चुगे है अगर आप उन गिने चुने लोगों में से एक है जिन्होंने अभी तक The Hunting of Hill House नहीं देखा तो आप लोग पहले Bly Manor को देखना और फिर जाकर Hill House को देखना ज्यादा मज़ा आएगा Trust me, अगर आप नए हो तो कोई review देखने की ज़रूत नहीं सीधा जाकर show को देख लेना अगर Bly Manor Hill House से पहले आता तो आज हम उसे one of the best horror show बुला रहे होते बट अब Hill House ने audience के दिवाग के अंदर ऐसा gold standard पैदा कर दिया है कि अब चाहे हम कुछ भी देख लें हमें उसमें कमिया ही दिखेगी अच्छी बात यह है क्योंकि ये show भी Hill House के creators ने बनाया Bly Manor भी Hill House की universe का ही part लगता है I mean इसका direction, cinematography, slow background music और storytelling आपको Hill House की याद दिलाएगी Hill House के कुछ actors आपको इस show में भी देखने मिलेंगे बट बस actors same है, characters नहीं अगर ratings की बात करें तो pure horror genre को consider करते हुए अगर मैं Hill House को 9 out of 10 rating दूँगा तो वहीं Bly Manor को मैं दूँगा 7.5 out of 10 इसे और detail में समझने के लिए चलिए इस show के similarities और differences के बारे में बात करते हैं ये कहानी भी एक बड़े से घर और उसके अंदर रहने वाले परिवार की है बट Hill House की स्टोरी में हम एक ही family की स्टोरी को शुरुआत से end तक देख रहे थे एक ही family दिखाने का फाइदा ये है कि audience उन family members से foreign connect होती है धीरे धीरे हमें भी ऐसा लगने लगता है कि हम भी उसी family का हिस्सा है Bly Manor के maximum characters रहते तो एक घर में है बट वो family का हिस्सा नहीं होते सारे characters की अपनी अपनी अलग personal story है बट अच्छी बात यह है कि 7th episode तक आते आते audience उन सारे characters से connect होने लगती है और इसकी बुरी बात भी यही है किसी भी character से connect होने के लिए आपको उस character की backstory पता होनी चाहिए जिसमें time लगता है माना कि इसकी creators ने character arcs को बहुत ही अच्छे से handle किया है बट अगेन उसमें time लगता है अगर मैं यह चीज किसी novel में पढ़ रहा होता तो तब मैं इन detail stories को enjoy करता बट मैं यह सब TV show में देख रहा हूँ show में यह सब slow लगता है और इसलिए Black Manor का overall pacing and storytelling खिचा हुआ और निहायती slow लगता है इसलिए मैंने show को शुरुआत में ही horror drama कहा क्योंकि इसमें horror और drama 50-50 है well to be honest 70% drama और बस 30% horror कुछ लोगों को यह thick laid stories और detailed character arcs अच्छे लगते हैं जिनमें मैं भी शामिल हूँ पड आम नाट शूर कि यह चीजे 9 episode वाले horror show में fit होती है 9 में से अगर आप 7 episodes में character development करोगे तो वो horror show कम और daily soap drama ज्यादा लगता है I mean even show के main character से connect होन में मुझे 8.5 episodes का time लगा almost 8.5 गंटे जबकि Hill House के पहले 4 episodes में ही हम सारे family members को अच्छे से जान गए थे दूसरी चीज़ तो मुझे अच्छे नहीं लगी वो थी इसका overall story flow story slow तो थी बड़ पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा था कि इसके creators Hill House को copy करके इस show को बना रहे हैं जैसे के एक horror story ले ली और उसको जबरदस्ती तोड मरोड कर Hill House की तरह बनाने की कोशिश की गई Even इसके कुछ बड़े plot twist moments भी Hill House के plot twist moments का direct rip off लगते हैं वो कहते हैं न, if it ain't broke don't fix it इसलिए इसके slow pacing, character development और not so mind blowing plot twist moment की वज़ा से मैं ऐसे rate करूँगा 7.5 out of 10 तो यह था मेरा personal opinion शो देखने पर आपको क्या लगता है वो मुझे comment section में बता देना अगर आपको वीडिय अचा लगा तो please like, share and subscribe for more videos like this मैंने ऐसे और भी videos बनाये जिनके links आपको description box में मिल जाएंगे thank you very much for watching and I am hoping to see you in my next one